नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
टेट पास पारा शिक्षकों का आंदोलन, वेतनमान की मांग। शिक्षक दिवस के मौके पर एक ओर जहां Jharkhand सहित देश भर में कई कार्यक्रम आयोजित किए गए, वहीं दूसरी ओर Jharkhand के शिक्षक अपनी मांगों के समर्थन में सड़क पर उतरकर भिक्षाटन करते नजर आए। मंगलवार को राजधानी में कुछ ऐसा ही नजारा रहा, जब शिक्षक राजभवन के समक्ष न केवल धरना पर बैठे बल्कि अल्बर्ट एक्का चौक तक भिक्षाटन कर सरकार से वेतनमान की मांग करते रहे। भिक्षाटन करने निकले टेट पास पारा शिक्षकों ने इस दौरान सरकार पर वादा खिलाफी का आरोप लगाते हुए जमकर निशाना साधा। वेतनमान की मांग कर रहे टेट पास पारा शिक्षकों का मानना है कि सरकार से इस संबंध में वार्ता होने और महाधिवक्ता की ओर से अनुशंसा देने के बावजूद भी सरकार इस पर निर्णय नहीं ले रही है, जबकि अल्पसंख्यक विद्यालयों में वेतनमान के आधार पर नियुक्ति की जा रही है। टेट सफल सहायक अध्यापक संघ के प्रदेश संयोजक प्रमोद कुमार ने कहा है कि ये टेट पास पारा शिक्षक 2020-22 वर्षों से कम कर रहे हैं और सरकार इन्हें वेतनमान देने के बजाय सहायक आचार्य नियुक्ति परीक्षा में बैठने के लिए कह रही है। Jharkhand में लंपी वायरस से एक हजार से ज़्यादा पशुओं की मौत। लंपी वायरस से फैलने वाली पशुओं की खतरनाक बीमारी Jharkhand में कहर बरपा रही है। राज्य के चतरा, गढ़वा, पलामू, लातेहार, साहेबगंज, गोड्डा, dumka, गुमला, रामगढ़, हजारीबाग में पिछले एक हफ्ते में बड़ी संख्या में पशुओं की मौत हो गई है। बता दें, विभिन्न जिलों से मिली सूचनाओं के मुताबिक लगभग एक हजार से ज़्यादा मवेशियों की जान चली गई। सूखे के बाद अब पशुओं में फैली इस बीमारी से किसानों और पशुपालकों के बीच हाहाकार है। पशुपालन विभाग ने चतरा, गोड्डा, साहेबगंज, गुमला, लोहरदगा आदि जिलों में बीमार पशुओं में इससे मिले जुले लक्षण पाए गए हैं, जिसके बाद सभी जिलों में पशुओं के लिए टीकाकरण का अभियान चलाया जा रहा है, लेकिन शिकायत मिल रही है कि पर्याप्त संख्या में टीके की उपलब्धता नहीं है। डुमरी विधानसभा उपचुनाव में तिरसठ पॉइंट सात पाँच प्रतिशत मतदान। डुमरी विधानसभा उपचुनाव शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न हुआ है। ये दावा मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने किया है। उन्होंने बताया है कि शाम पाँच बजे तक तिरसठ पॉइंट सात पाँच प्रतिशत मतदान हुआ है, लेकिन अंतिम रिपोर्ट देर शाम आने के आसार हैं। बता दें, डुमरी विधानसभा उपचुनाव में हुए मतदान को लेकर मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने Ranchi में मीडिया के साथ बातचीत की। उन्होंने कहा है कि शाम पाँच बजे तक तिरसठ पॉइंट सात पाँच फीसदी मतदान हुआ है। हालांकि अंतिम मतदान प्रतिशत देर शाम तक आ पाएगा। दोनों जिलों के सभी तीन सौ तिहत्तर बूथों पर शांतिपूर्ण मतदान हुआ है। कई मतदान केंद्रों पर लंबी लंबी कतारें होने की वजह से शाम छह बजे तक मतदान की प्रक्रिया चलती रही। वहीं चुनाव आयोग को बारह बजे रात तक रिपोर्ट भेजनी है। इससे पहले आकलन करके जारी अंतिम रिपोर्ट जारी किया जाएगा।
छब्बीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया पर हाई कोर्ट ने लगाई रोक। Jharkhand हाई कोर्ट ने राज्य में छब्बीस हजार सहायक शिक्षकों की नियुक्ति के लिए चल रही प्रक्रिया पर रोक लगा दी है। अदालत ने सहायक शिक्षक नियुक्ति नियमावली में पारा शिक्षकों को 50 प्रतिशत आरक्षण दिए जाने को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई करते हुए यह आदेश दिया है। मंगलवार को हुई सुनवाई के दौरान प्रार्थी बहादुर महतो की ओर से कोर्ट को बताया गया कि राज्य सरकार की वर्ष 2023 की नियमावली के तहत बीआरपी एवं सीआरपी संविदा कर्मियों को नियुक्ति में 50 फीसदी आरक्षण का लाभ नहीं दिया गया है, जबकि पिछली नियमावली में इन्हें आरक्षण प्राप्त था। हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र की बेंच में इस मामले की सुनवाई हुई। अदालत ने जेएसएससी को चार सप्ताह में जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। अब इस मामले की अगली सुनवाई चार सप्ताह बाद होगी, तब तक नियुक्ति प्रक्रिया पर रोक लगा दी गई है। Jharkhand के दो शिक्षक राष्ट्रपति के हाथों सम्मानित। Jharkhand के दो शिक्षकों को मंगलवार को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित किया गया। चतरा जिला स्थित मध्य विद्यालय दीवान खान के एजाजुल हक और कोडरमा जिला स्थित सैनिक स्कूल तिलैया के मनोरंजन पाठक को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित किया गया। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सर्वपल्ली राधाकृष्णन की जयंती पर नई दिल्ली में आयोजित समारोह में उन्हें सम्मानित किया। इन्हें सिल्वर मेडल, प्रशस्ति पत्र और पचास हजार रुपये का चेक सौंपा जाएगा। बता दें, शिक्षक दिवस के दिन राज्य स्तरीय शिक्षक सम्मान समारोह का आयोजन नहीं हो सका। इस वजह से सरकार की ओर से किसी भी शिक्षक को सम्मानित नहीं किया गया। Jharkhand में 10 सितंबर तक हल्की बारिश के आसार। Jharkhand में 10 सितंबर तक हल्के से मध्य दर्जे की बारिश होने का अनुमान है। इस दौरान राज्य के विभिन्न इलाकों में बारिश हो सकती है। पिछले 24 घंटे के दौरान राज्य के हर हिस्से में हल्के से मध्य दर्जे की बारिश हुई। सबसे अधिक बारिश गढ़वा के बोलवा में 80.6 मिलीमीटर हुई है। इसके अलावा Ranchi समेत राज्य के अधिकांश हिस्सों में हल्की बारिश हुई। मौसम विभाग के अनुसार राज्य में बंगाल की खाड़ी में बना निम्न दबाव क्षेत्र उड़ीसा के दक्षिणी भाग और आंध्र के उत्तरी भाग होते हुए अगले 24 घंटे के दौरान छत्तीसगढ़ होते हुए गुजरेगा। इसका Jharkhand में भी हल्का असर रहेगा और बारिश होगी। लिंग परीक्षण करने वाले अल्ट्रासाउंड क्लिनिकों पर होगी कार्रवाई। मंत्री राज्य में लिंग परीक्षण कराने वाले अल्ट्रासाउंड क्लिनिकों पर कार्रवाई होगी। मंगलवार को स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता की अध्यक्षता में पीसीपीएनडीटी एक्ट के राज्य स्तरीय पर्यवेक्षण वार्ड की बैठक के दौरान ये बातें उन्होंने कही है। मंत्री गुप्ता ने कहा है कि मुखबिर योजना के तहत सभी जिलों में लगातार विशेष जांच अभियान चलाकर ऐसे अल्ट्रासाउंड क्लिनिक को चिन्हित किया जाए, उसके लिए जिम्मेवार व्यक्ति या चिकित्सक पर तुरंत कार्रवाई की जाए। उन्होंने कहा है कि अल्ट्रासाउंड कराने वाली गर्भवती महिलाओं की पहचान हेतु उनका फोटोयुक्त वैध पहचान पत्र की प्रति अल्ट्रासाउंड क्लिनिक में होनी चाहिए। बैठक में उपस्थित सभी जिलों के सिविल सर्जन को सख्त निर्देश देते हुए मंत्री ने कहा है कि किसी भी जिले में अल्ट्रासाउंड क्लिनिक में कानून का अनुपालन यदि नहीं होता तो उस जिले में जिम्मेदार पदाधिकारी पर सख्त कार्रवाई की जाएगी।
पुलिस को मिली बड़ी सफलता, भारी मात्रा में हथियार बरामद। Jharkhand बिहार सीमा पर प्रतिबंधित नक्सली संगठन भाकपा माओवादी के खिलाफ पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। एंटी नक्सल अभियान के दौरान हथियार बरामद किया गया। मौके से पुलिस एवं सीआरपीएफ को ए के सैंतालीस की गोली, डेटोनेटर, आईईडी समेत 50 तरह के अलग अलग सामग्री मिले हैं। बता दें, कहा जा रहा है कि एंटी नक्सल अभियान चलाए जाने के कारण यह सफलता मिली है। दरअसल पलामू के मनातू थाना क्षेत्र के कुंडीलपुर इलाके में पलामू पुलिस और सीआरपीएफ 134 बटालियन ने एंटी नक्सल अभियान शुरू किया था। इसी अभियान के क्रम में कुंडीलपुर के जंगल में माओवादियों द्वारा छुपाए गए हथियार एवं विस्फोटकों को बरामद किया गया है। मुख्यमंत्री ने शिक्षकों को दी शुभकामनाएँ। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने देश के पूर्व राष्ट्रपति, महान शिक्षाविद भारत रत्न डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की जयंती पर उन्हें नमन किया है। उन्होंने शिक्षक दिवस पर शिक्षा व्यवस्था के नींव के रूप में अहम योगदान देने वाले सभी शिक्षकों को शुभकामनाएँ दी है। सीएम ने कहा है कि उनकी सरकार ने Jharkhand की शिक्षा व्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए विभिन्न क्षेत्रों में कई योजनाओं को धरातल पर उतारा। हमारे पूर्व शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो नहीं हैं, लेकिन उनके कार्यों और राज्य की जनता के प्रति उनके समर्पण को याद रखा जाएगा। मुख्यमंत्री ने डुमरी उपचुनाव में वोटरों का जताया आभार। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने डुमरी उपचुनाव में शांतिपूर्ण मतदान को लेकर वोटरों का जताया आभार। बता दें, उन्होंने कहा है कि वोट डालने आए मतदाताओं का उत्साह देखने लायक था। खराब मौसम और बारिश भी जनता के उत्साह में बाधा नहीं बन पाई। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि सभी उम्मीदवारों को मेरी अनेक अनेक शुभकामनाएँ और जोहार। बोकारो और गिरिडीह जिला प्रशासन तथा वोटिंग प्रक्रिया में शामिल सभी मतदान कर्मियों को भी मैं हार्दिक आभार के साथ धन्यवाद देता हूं। कोर्ट और आवासीय परिसरों की सुरक्षा की समीक्षा। Jharkhand के सभी जिलों में स्थित कोर्ट और न्याय पदाधिकारियों की सुरक्षा को लेकर मंगलवार को डीजीपी अजय कुमार सिंह ने हाई लेवल समीक्षा बैठक की। इस बैठक के दौरान सभी जिलों के कोर्ट परिसर और न्याय पदाधिकारी की सुरक्षा वर्तमान में किस तरह की है और उसमें क्या परिवर्तन लाना है, इसकी समीक्षा की गई। मंगलवार को Jharkhand के सभी जिलों में कोर्ट परिसर और जजों के आवासीय परिसर की सुरक्षा की समीक्षा डीजीपी अजय कुमार सिंह ने की है। इस दौरान डीजीपी ने रेंज डीआईजी स्तर के अधिकारियों को निर्देश दिया है कि सभी रेंज डीआईजी अपने अपने क्षेत्राधिकार के जिलों में उतने भी व्यवहार न्यायालय, आवासीय परिसर व न्यायाधीश हैं, उन सभी की मॉनिटरिंग करेंगे। साथ ही उन सभी की सुरक्षा से संबंधित समेकित प्रतिवेदन Jharkhand पुलिस मुख्यालय को उपलब्ध कराएँगे। जी ट्वेंटी के आमंत्रण पत्र पर झामुमो ने जताई आपत्ति। जी ट्वेंटी सम्मेलन में शामिल होने वाले विदेशी नेताओं को राष्ट्रपति की ओर से भेजे गए आमंत्रण पत्र पर प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिखा हुआ है, जिस पर विवाद बढ़ता जा रहा है। इंडिया के गठबंधन में शामिल कांग्रेस और राजद के बाद झामुमो ने भी इसे लेकर आपत्ति जताई है। बता दें, यह सम्मेलन 9 तारीख को होने वाला है।
Jharkhand मुक्ति मोर्चा के राष्ट्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि जिस तरह से आमंत्रण पत्र पर प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिखा गया है वह हास्यास्पद है। जी ट्वेंटी में आने वाले जितने भी सदस्य हैं वो अंग्रेजी के जानकार हैं। ऐसे में अगर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया लिखा जाता तो इससे भारत का और भी सम्मान बढ़ता। सुप्रियो भट्टाचार्य ने बाबूलाल मरांडी पर निशाना साधते हुए कहा है कि जिस तरह से मुख्यमंत्री और Jharkhand मुक्ति मोर्चा पर गबन का आरोप लग रहे हैं, इससे तो यही प्रतीत होता है कि वह ऑडिट जनरल के ऑफिस में भी नौकरी करने लगे हैं। डेंगू से एक हफ्ते में चार की मौत, मरीजों की संख्या दस गुनी बढ़ी। Jharkhand में डेंगू लगातार पांव पसार रहा है। आलम ऐसा है कि पिछले दो महीने में डेंगू के मरीजों की संख्या में दस गुना वृद्धि हुई है। इतना ही नहीं, पिछले एक हफ्ते में चार लोगों को डेंगू ने अपना शिकार बनाया है। डेंगू के बढ़ते प्रकोप को लेकर प्रदेश का स्वास्थ्य महकमा अलर्ट है। बता दें, राज्य में लगातार बारिश की वजह से डेंगू का प्रकोप बढ़ता जा रहा है। प्रदेश के कई जिलों में लगातार डेंगू के मरीज सामने आ रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग की रिपोर्ट के अनुसार वर्तमान में प्रदेश में डेंगू के कुल मरीजों की संख्या छह सौ छिहत्तर है, जिनमें से चार सौ अठहत्तर मरीज सिर्फ जमशेदपुर में हैं। वहीं राजधानी Ranchi में अब तक छप्पन मरीजों को चिन्हित किया जा चुका है। पिछले दो महीनों के भीतर राज्य में डेंगू के मरीजों की संख्या में दस गुना वृद्धि हुई है। छः व सात सितंबर को श्री कृष्ण जन्माष्टमी। श्री कृष्ण जन्माष्टमी महोत्सव समिति के तत्वाधान में अल्बर्ट एक्का चौक मेन रोड में छः व सात को श्री कृष्ण जन्माष्टमी महोत्सव बड़े ही धूमधाम से मनाया जाएगा। प्रेस वार्ता को समिति के संरक्षक संजय सेठ, सीपी सिंह व अध्यक्ष मुकेश काबरा ने संबोधित किया। उन्होंने कहा कि भगवान श्री कृष्ण बाल रूप में Ranchi में पधारेंगे। मेन रोड में कृष्ण जन्माष्टमी की तैयारियां चल रही है। छः सितंबर को बाल गोपाल झांकी प्रतियोगिता शाम चार बजे से होगी। वहीं प्रतियोगिता में छः महीने से बारह वर्ष तक के बच्चे व बच्चियां भाग ले सकेंगे। शाम छः बजे सामाजिक व धार्मिक संस्थाओं द्वारा भव्य झांकी का उद्घाटन होगा। अठारह फीट ऊंची वीर बजरंग बली की मूर्ति मुख्य आकर्षक का केंद्र रहेगी। वहीं सात सितंबर को दही हांडी प्रतियोगिता का उद्घाटन Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन करेंगे। साहेबगंज में Cm Hemant ने कहा, राज्य के नौजवान चिंता न करें। दो दिवसीय संताल परगना के दौरे पर आए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मंगलवार को साहेबगंज पहुंचे। पतना प्रखंड स्थित कुंवरपुर फुटबॉल मैदान में आयोजित विकास मेला सह परिसंपत्ति वितरण समारोह को संबोधित करते हुए सीएम ने राज्य के नौजवानों को चिंता नहीं करने की बात कही है। कहा कि रोजगार की चिंता न करे नौजवान, राज्य सरकार प्रदेश में नौजवानों को रोजगार उपलब्ध कराने के प्रति गंभीर है। सीएम ने कहा है कि हमारी सरकार ने राज्य में कई जन कल्याणकारी योजनाओं का शुभारंभ किया है। आप सभी को विभिन्न योजनाओं से जोड़ने के लिए राज्य में आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम की शुरुआत हुई। अब राज्य, जिला एवं प्रखंड स्तर के पदाधिकारी आपके प्रखंड, पंचायत एवं गांवों में कैंप लगाकर आपकी समस्याओं का निदान कर रहे हैं। धन्यवाद।